आज हम आपके लिए चॉकलेट mango रोल की रेसिपी लेकर आए हैं। इसे बिना चॉकलेट के ही बनाएँगे, बहुत कम सामानों से बनी है। तो आइए देखिए इसकी रेसिपी। mango roll बनाने के लिए हमने लिया है मेजरिंग कप से नाप कर एक कप मैंगो का पल्प। तो पके हुए एक बड़े साइज़ के आम मिक्सी की जार में डालकर पीस लें, बिना पानी डालें। और इसे अब हम एक मिनट तक इसी तरह से गर्म होने देंगे। तो हीट को मीडियम ही रखें और अब हम इसमें डालेंगे आधा कप चीनी। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप पार्ले जी बिस्किट को चूरा। तो पार्ले जी बिस्किट को मिक्सी के जार में डालकर पीस लें एक पैकेट। तो यहाँ पर मैंने आधा कप का यूज़ किया है मेजरिंग कप से नाप कर। अब इसे डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर कुछ केसर के धागों को हमने दूध में भिगो कर रखा था, तो एक छोटे चम्मच के करीब उसे डाला है हमने। अब इसे हम इसी तरह से थोड़ा देर चला लेंगे, क्योंकि इसे हमने बिस्किट से बनाया है तो थोड़ा कलर इसका डार्क हो जाता है, इसलिए यहाँ पर हमने केसर का यूज़ किया है। अब इसमें डालेंगे हम एक छोटे चम्मच घी। घी डालकर भी हम इसे इसी तरह से चलाते हुए थोड़ा कुक करेंगे। घी डालने से इसमें शाइनिंग आ जाती है और टेक्सचर भी जल्दी चेंज हो जाता है। तो अभी हमने एक छोटे चम्मच घी डाला है, अब थोड़ी देर इसे कुक किया है। अब हम इसमें एक छोटे चम्मच घी और डालेंगे और इसे फिर से वापस हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, अब जब हमने लास्ट में एक छोटे चम्मच घी डाला है तो ये कितना अच्छे से जल्दी से एकदम ठीक हो गया है। ये देखिए, एकदम से पैन को छोड़ने लगा है। इसी तरह से हमें इसे कम्प्लीटली एकदम ड्राई कर लेना है। तो यहाँ पर मैं फिर से पार्ले जी बिस्किट को पीस रही हूँ। तो थोड़ा बिस्किट हमारा पहले से बचा हुआ बिस्किट का चूरा, इसलिए मैं पूरा एक पैकेट नहीं पीस रही हूँ यहाँ पर। तो आपके पास जो भी घर में बिस्किट हो, अगर चॉकलेट वाला बिस्किट हो तो आप वो यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप चीनी। ये देखिए, अब सबको हमने पीस कर एक बाउल में निकाल लिया है और इसमें हम डाल रहे हैं दो टेबल स्पून कोका पाउडर। बस इसे मिक्स कर लेंगे और इसमें थोड़ा-थोड़ा दूध डालकर हम इसे अच्छे से बाइंड कर लेंगे, इसका डो तैयार कर लेंगे। तो सिर्फ दो टेबल स्पून दूध यहाँ पर लगेगी और ये देखिए, ये अच्छे से बाइंड हो चुकी है, एकदम डो जैसा बन गया है। अब इसमें हम डालेंगे एक छोटे चम्मच घी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इस चॉकलेट डो को हम साइड रख देते हैं, तब तक हम आम वाला डो देखते हैं। अब जो आम वाला डो हमने बना कर रखा था वो पूरी तरह से ठंडा हो चुका है। तब इस तरह से पॉलीथीन सीट में हम इसे रख कर बेल लेंगे।
थोड़ा सा ऑयल बेलन पर भी लगा लें और इसे पतला हम बेल लेंगे। हमें रोल तैयार करना है इसे, इसलिए हमने इसे पतला और बड़ा सा बेल लिया है। अब इसे हम साइड रख देते हैं। अब एक एल्युमिनियम सीट के ऊपर मैंने जो चॉकलेट वाला डो है उसे रखकर हम इस तरह से उसे भी बेल लेंगे। तो इसे भी हमें उसी बराबर का बेलना है जिस बराबर का हमने आम वाला बेला था। तो अब इस तरह से आम वाले के ऊपर डायरेक्ट हम इस फॉइल वाले बेले के सीट को डाल देंगे, जिस तरह से मैंने वीडियो में दिखा रही हूँ आपको। तो उसके ऊपर थोड़े से पिस्ते, काजू, बादाम जो भी आपके पास ड्राई फ्रूट्स हो वो डाल दें। और इस तरह से सीट को ही उठाकर हमें प्लास्टिक सीट को उठाकर ही इसे रोल करना है। देखिए जैसे मैंने वीडियो में दिखाया आपको, तो ये देखिए इस तरह से टाइट रोल हो चुका है। तो अब हम इसे इस तरह से वापस थोड़ा सा रोल करके थोड़ा सा और सेट कर देंगे हाथों से। अब जो एल्युमिनियम फॉइल है उसमें मैंने थोड़ा सा नारियल का चूरा डाला है और उसके ऊपर थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डाले हैं। तो यहाँ पे सिर्फ पिस्ते डाले हैं मैंने। अब बनाए गए रोल को हम इस एल्युमिनियम फॉइल के ऊपर डालकर इस तरह से थोड़ा घुमा देंगे, जिससे जो नारियल है और ड्राई फ्रूट से चिपक जाए। और उसके बाद उसी उस हम उसको वापस इसी तरह से रोल कर देंगे। अच्छे से टाइट रोल करना है हमें। और ये देखिए इस तरह से पैक करके हम इसे टाइट रोल करके पैक करके फ्रिज में दो घंटे के लिए रख देंगे। तो ये देखिए दो घंटे के बाद ये बहुत अच्छे से सेट हो चुकी है। तो अब हम इसे कट कर लेंगे। ये देखिए कट कट करने से कितनी अच्छी पीसेस निकल रही है इसकी। बस इसी तरह से कट करके आप इसे सर्व करें और इसी तरह से चॉकलेट और mango roll आप भी बनाएं। और रेसिपी पसंद है तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.